क्या आप भी हकाई टीवी की वीटियो देख देखे उसके यसे वन टेम मान ना चाहते हैं उसके जैसे मुमेंट स्पीट करना चाहते हैं तो बस आपकी यह आखरी वीडियो है इस वीडियो में एक नहीं दो नहीं चार नहीं पूरी तीन गटों अर्ट की तो आप बन सकते हैं एक अल्टरा प्रॉंक अखंड प्रो प्लेयर बन सकते हैं आप हेकर को भी बगा बगा के बंटे मार सकते हैं तो इसलिए इस वीडियो को फुल बोच करना और एक बास अगर आपने लाइक नहीं किया तो तूट हो गया बेटे तो गाइज हकाई टीवी से भी खतनाक मूमें इस बंदे की यह उस बंदे का नाम है अपेला पातो हाँ तो गाइज आपको यह नाम तो अजीव सा लग रहा होगा लेकिन इस बंदे की मूमेट पीट नहीं मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहूंगा आपको देख लो हाँ तो ऐसी अपेला पातो मूमेट करने से आपको क्या फायदा होगा आपको कोई हैड होगा ही नहीं तो आपको कोई हैड होगा और ऐक बात को बता नहीं बूलिए और यह हकाईटी भी विव्यूज करता है तो इन के अंदर सबसे पहली चीज़ है मतलब करने के लिए आपको 3 फिंगर या 4 फिंगर प्लेयर होना चाहिए अगर आप 2 फिंगर खेलते हो तो जल्दी से 3 या 4 फिंगर पर शिप्ट हो जाओ अगर आप चाहोगे तो मैं एक और वीडियों बना दूँ है जिस पर आप 3 और 4 फिंगर की कस्टम हड़ी कैसे बना सकते हैं और यह पर आप कि तो इंडिया के बड़े बड़े प्लेयर हैं जैसे की पागल एम टेन हैं वह भी हैक लगागे मेरा मतलब है कि 3 या 4 फिंगर ही खेल जाओंगे यहां तक की जो अपने इंडिया को फास्टेस प्लेयर राइस्टार भी 3 और 4 फिंगर प्लेयर तो आप एक थ्री य इसे तो आपको कुछ सम्झ में नहीं आया होगा तो मैं बता देता हूं कि इसके अंदरे पहला पातो ने किया जा है इस वीडियो क्लिप में अपने एनमी को एक फेक लिप दिया है इसमें उसमें ऐसा दिखाया है कि वह अपना सेफ कवर चोड़ कर उस पर फायर करने जा रहा इस ट्रिक के लिए आपको रहन और को बीटन की प्रैक्टिस करने है और सबसे पहले आपको क्लिक करना में पर करना है और यह साःес को जो ़ृच में बहुत ही अच्छा करता है और इस त्रीक का रह सिखना है तो यहाँ आ अपको यह इन बीदाता हूं तो यह देखेए यहां पर हमारी 1v1 की situation होगी है इसके अंदर वो भी अपना cover छोड़ने को राजी नहीं है और मैं भी अपना cover छोड़ने को राजी नहीं हो इसके अंदर मैं अपहला पातो फेक view टेकनिक का इस्तमाल करूँगा तो इसके अंदर मैं सबसे पहले बाहर निकलूँगा और कराउट करके वापिस अंदर आदूँगा और सामने कोई भी वो भरक बंदा बाहर निकलते ही उस पर fire करेगा इसलिए वो भी fire करेगा उसको fire करता देख मैं भी बाहर निकल के उसको तीरे से one type कातूँगा तो इस ट्रीक का आप इस्तमाल कर सकते हैं और ये बहुत ही बहतिनी ट्रीक है अगर आपको इस वीडियो का अंदर थोड़ा सा भी मज़ा आ रहा है या पिर आपको कुछ चना कुछ सीखने को मिल रहा है तो इस वीड़ियो को लाइक कर देना लाइक टार्गेट को लाइक है इतना Helik करता यार और आपको एक गूड यह ट्रिक बहुत जादा कम्यूज कर देती है आपके एनिमी को तो इस टेकनिक में क्या होता है कि हमको अपने एनिमी पर फेक रसित करना होता है तो मुझे पता है कि आपको इसे नहीं कुछ समझ में आ रहा होगा तो अब एक एग्जाम्पल लेते हैं तो देख रीजिए अपने इनिमी पर डायरेक्ट रस कर देता है तो गाइस यह कोई सीदा रस नहीं होने वाला यह एक अलग एंगल पर जा रहा है मैरा मतलब है कि यह टेरा जा रहा है अगर यह इस सीदा जाएगा तो enemy इसे असानी से मार देगा इसलिए यह यह जा रहा है और इस पोजिशन है कि वह सोचता ही रहता है कि वह कहां से आएगा और इसी confusion का फायदा उठाकर अपहला पातो उस बंदे को असानी से headset मार सकता है तो basically हम इस technique में हमें अपने enemy को confuse करना होता है कि आप कहां से रश्कर रहे हैं अपहला पातों का सारा खेल क्राउट और रन बटन का ही है तो आपको इसकी ज्यादा से ज्यादा प्रेक्टिस करनी है तो गाइस अब बढ़ते हैं तीसरी खतना क्रीक की तरफ उसके विना यह दोनों ट्रीक किसी काम की नहीं है तो चलो तो तो कि आपको जो क्रेक्टर रहना वो मुमेट स्पीट वाले क्रेक्टर लेने हैं जैसे कि के लिए और अपनी से स्टिविटी को 100 रखना है रेड डोट और जनरल जनरल और रेड़ डोट को 100 रखना है अगर आपके पास लोड वाईस है तो आप डीपि यूज कर सकते ओं लेकि तो आपके एक लाइक के हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है अगले वीडियो को मनाने के लिए तो जहीं बाई बाई टाठा थेंक यू गूद बाई